हाय एवरीवन, आज हम बनाएंगे एक ऐसा Chocolate Cake जिसे बनाने के लिए आपको सिर्फ सौ रुपये की ज़रूरत है। जी हाँ, सिर्फ सौ रुपये में हम ये पूरा Chocolate Cake बनाएंगे और केक एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी रहेगा। बहुत ही आसान और सिंपल सी रेसिपी है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को शुरू कर लेंगे।
तो इसके लिए सबसे पहले एक बोल में डालेंगे एक छोटा सैशे Coffee Powder का और साथ में इसमें डाल देंगे एक कप गर्म पानी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छा, इस केक को बनाने के लिए जितने भी Ingredients मैंने यूज़ किए हैं उनकी जो भी कॉस्ट मुझे पड़ी है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन की है। और इनफैक्ट इन सारे Ingredients के जो ब्रांड्स हैं ना वो भी साथ में ही लिख दिए हैं जो मैंने यूज़ किए हैं। आप उसे चेक कर लीजिएगा, अगर कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो इस मिक्सचर को अब हम एक साइड पर रख देंगे। और इसके बाद अब हम सबसे पहले अपने मोल्ड को तैयार करेंगे, जिसके लिए ना मैंने आज यहाँ पर ये आठ इंच का एक केक टिन लिया है। इसे Oil से ग्रीस कर लेंगे। और इसके बाद क्योंकि आज हम ये बजट फ्रेंडली यानी कि सिर्फ सौ रुपये के अंदर अंदर Chocolate Cake बना रहे हैं तो हमें बटर पेपर के पैसे तो बचाने पड़ेंगे। तो बटर पेपर की जगह हम क्या करेंगे कि इस तरह से ग्रीस करने के बाद ना इसमें डालेंगे थोड़ा सा Maida, एक डेढ़ चम्मच जितना, और इसके साथ ना अपने इस पूरे मोल्ड को इस तरह से कोट कर लेंगे। जो साइड्स हैं इस पर भी थोड़ा सा Maida छिड़क लीजिए और इस तरह से सारी साइड को कोट कर लेंगे। इससे भी आपका केक ना बाद में डीमोल्ड बहुत ही आसानी से हो जाएगा। तो अगर आपके पास रूटीन में भी बटर पेपर नहीं है ना तो ये वाली टेक्निक आप यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद इस मोल्ड को थोड़ा उल्टा करके टैप करेंगे, जितना भी एक्स्ट्रा Maida होगा वो निकल जाएगा। तो बस मोल्ड तैयार हो गया है। इसके बाद अब हम लेंगे एक बड़ा बोल जिसमें हमें डालना है एक चौथाई कप Oil और साथ में इसमें डाल देंगे एक कप पिसी हुई चीनी। इन दोनों चीज़ों को थोड़ा मिक्स करेंगे। तो इन दोनों चीज़ों को थोड़ा सा मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे अपना ये कॉफ़ी मिक्सचर। तो इसे डाल के भी इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है तकरीबन तीस चालीस सेकंड तक। और इसके बाद अब हम इस बोल के ऊपर एक छन्नी रखेंगे जिसमें डालेंगे डेढ़ कप यानी कि एक कप प्लस आधा कप Maida. साथ में डालेंगे एक चौथाई कप Cocoa Powder, एक छोटा चम्मच Baking Powder, एक चौथाई छोटा चम्मच Baking Soda और इन सारी चीज़ों को छान लेंगे। अच्छा, मैं ना इसमें नमक डालना भूल गई थी तो एक पिंच मैं इसमें नमक भी डाल रही हूँ। तो बस इन सारी चीज़ों को अब हमें मिक्स करना है और मैं इसे विस्क के साथ ही मिक्स कर रही हूँ। बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इसे एक ही डायरेक्शन में चलाना है और इसे मिक्स करना है। ओवर मिक्स या विगरसली मिक्स नहीं करना है, नहीं तो केक डेंस बनेगा। तो इसे मिक्स करने के बाद अब एंड में इस बैटर में हम डालेंगे तीन छोटे चम्मच विनेगर यानी कि सिरका। आप इसकी जगह लेमन जूस भी डाल सकते हो और इसे डाल के भी बैटर को मिक्स कर लेंगे। अच्छा, सिरका डालने के बाद ना हमें बहुत ज़्यादा देर तक या बहुत ज़्यादा ओवर मिक्स नहीं करना है बैटर को, बस तब तक ही मिक्स करिए जब तक कि ये सिरका इवनली मिक्स हो जाए इसमें। और साथ के साथ इस बैटर को हम डाल देंगे अपने इस ग्रीस किए हुए मोल्ड में। मोल्ड को थोड़ा टैप कर लेंगे। और इसके बाद ना अब इस केक को हमें बेक करना है। मैं आज कढ़ाई यूज़ कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने मोटे तले की एक कढ़ाई में थोड़ा नमक डालकर एक प्लेट को उल्टा करके रख दिया था इसमें और इसे ऊपर से ढक के दस मिनट तक मीडियम फ्लेम के ऊपर अच्छे से गर्म किया। और ये कढ़ाई अब पूरे अच्छे से गर्म है तो इसमें हम अपना ये मोल्ड रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के अब हम इसे लो मीडियम फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन चालीस से पैंतालीस मिनट तक। ये जो टाइमिंग्स हैं ये थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो एक बार आप तीस मिनट के बाद इस केक को ज़रूर चेक करिएगा।
और अगर आप इसे अवन में बेक करना चाहते हो तो आपको इसको प्री हीटेड अवन में बेक करना है 180 डिग्री पर तकरीबन 35 से 40 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। तो इस केक को रखे मुझे पूरे 40 मिनट हुए हैं और आप देख रहे हो कि केक काफ़ी अच्छे से फूल गया है। और जब मैंने ये टूथपिक को इंसर्ट करके चेक किया तो ये भी क्लियर आ रही है। इसका मतलब है कि केक अच्छे से बेक हो गया है। तो बस इस मोल्ड को निकाल के अब हम एक रैक के ऊपर रख देंगे और केक को ढककर एक साइड पर रख दीजिए ताकि ये पूरे अच्छे से ठंडा हो जाए। तो जब तक हमारा ये केक ठंडा हो रहा है तब तक हम इसके लिए आइसिंग को तैयार कर लेंगे, जिसके लिए ना मैंने यहाँ पर ये 100 ग्राम डार्क कंपाउंड चॉकलेट ली है। इसमें अब हम डालेंगे 50 ग्राम क्रीम, मैंने अमूल फ्रेश क्रीम यूज़ की है। इन दोनों चीज़ों को हमें मेल्ट कर लेना है। आप माइक्रोवेव भी यूज़ कर सकते हो या फिर डबल बॉयलर मेथड पे इसे मेल्ट कर लो। डबल बॉयलर मेथड के लिए एक सॉस पैन में थोड़े से पानी को गर्म करना है और फिर इसके ऊपर रख देंगे अपना ये चॉकलेट वाला बोल। लो फ्लेम के ऊपर लगातार नीचे पानी से जो स्टीम आती जाएगी ना, उस वजह से ये चॉकलेट मेल्ट हो जाएगी। तो थोड़ी देर में चॉकलेट मेल्ट हो गई है और इसी के साथ हमारा ये चॉकलेट गनाश तैयार हो गया है। तो बस इसे अब हम थोड़ी देर के लिए किचन काउंटर पर रखेंगे ताकि हल्का सा रूम टेम्परेचर पर आ जाएगी। और बस पाँच दस मिनट के लिए रखने के बाद अब हम इसे फ्रिज में रख देंगे पंद्रह बीस मिनट के लिए ताकि ये हल्का सा सेट होके स्प्रेडिंग कंसिस्टेंसी में आ जाए। तो थोड़ी देर के बाद अब हमारा ये केक भी ठंडा हो गया है, अब हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले चाकू से हम साइड्स को अलग करेंगे और फिर इसे किसी भी प्लेट या बोर्ड के ऊपर उल्टा करके निकाल लेंगे। केक बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगा। तो देखा आपने कि कितनी आसानी से ये केक बाहर आ गया, कोई बटर पेपर यूज़ नहीं किया मैंने इसमें, सिर्फ एक मैदे से ही डस्ट किया था मोल्ड को, तब भी हमारा केक बहुत आसानी से बाहर आ गया है। तो अगर आपके पास बटर पेपर ना हो ना तो ये वाला मेथड यूज़ कर लीजिएगा। और आप देख रहे हो कि केक कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है ये। तो चलिए केक तो हो गया तैयार। अब बारी आती है इसकी गार्निशिंग करने की, जिसके लिए ये जो गनाश हमने फ्रिज में रखा था ना, अब आप देख रहे हो कि ये थोड़ा सा सेट हो गया है और एक स्प्रेडिंग कंसिस्टेंसी में है ये। तो इस गनाश को ना मैं एक मिनट के लिए हल्का सा विप कर लूँगी ताकि थोड़ा सा लाइट हो जाए ये। तो बस फाइनली हमारा ये गनाश तैयार हो गया है। तो इस गनाश को अब हम अपने केक के ऊपर लगाएंगे। तो सबसे पहले बोर्ड के ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा ये गनाश और इसके ऊपर रख देंगे अपना केक। अच्छा, मैं सिर्फ ऊपर के पार्ट को ही गनाश से कवर कर रही हूँ, ऊपर से पूरे केक को। आप चाहो तो केक को सेंटर से कट करके उसमें भी एक गनाश की पतली सी लेयर लगा सकते हो और फिर उसके ऊपर भी गनाश लगा सकते हो, बट मैं सिर्फ इसे ऊपर से ही कवर कर रही हूँ। तो इस तरह से ये सारे पूरे केक को मैंने बाहर से गनाश से कवर कर लिया है। अब इसके बाद ये जो बचा हुआ गनाश था मेरे पास ना, इसको मैंने एक पाइपिंग बैग में फिल किया और इसके आगे एक नोज़ल लगा ली है। इसके साथ मैं अपने केक के ऊपर इस तरह से बॉर्डर बना रही हूँ। आप जैसे चाहो अपने केक को गार्निश कर सकते हो। मैं इस तरह का बॉर्डर बना रही हूँ और एक बॉर्डर मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है और गनाश भी बच गया मेरे पास, तो मैं एक बार इसको डबल बॉर्डर बना रही हूँ इसका। आप चाहो तो केक के नीचे की साइड पे बॉर्डर बना सकते हो इसके साथ, तो जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगे। और इसके बाद थोड़ा सा और गनाश बचा है, इसको मैं सेंटर में पोर कर देती हूँ क्योंकि गनाश तो बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है। और इसके ऊपर फाइनल गार्निशिंग के लिए मैंने यहाँ पर ये एक चॉकलेट इस तरह का वेफर लिया है। इसको सेंटर से कट करके मैं दो पार्ट्स में डिवाइड करके इसको सेंटर में रख रही हूँ।
तो बस हमारा ये केक तो तैयार हो गया है। अब हम इसे स्लाइसेस में कट करेंगे और इसे सर्व करिए। ये बहुत ही ज़्यादा यमी बना है। और हाँ, ऐसी ही और सिर्फ सौ रुपये के अंदर अगर आप चाहते हो कि इस चैनल पर मैं और रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूँ तो मुझे बताइएगा, और कौन सी रेसिपी चाहिए मुझे सजेस्ट करिएगा वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में, हम इकट्ठे उसे ट्राई करेंगे।
तो बस बनकर तैयार हो गया है हमारा ये Chocolate Cake. आपने देखा कि कैसे हमने सिर्फ सौ रुपये में ये सॉफ्ट स्पॉन्जी Chocolate Cake बना लिया। तो आप भी ट्राई करिए इस रेसिपी को, और रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।